सुल्लू के एक्सप्रेशंस देखकर स्नेहा ने अपने आप को संभाला और अपनी आवाज़ में चाशनी घोल कर बोली, मेरा मतलब है सुल्लू कि तुझे अब किसी कोर्स की कोई ज़रूरत नहीं है। तू तो वैसे ही ब्रिलियंट है। वैसे भी ये सब सिर्फ़ पैसा लूटते हैं इन एडवांस कोर्स के नाम पर। तुझे सच बताऊँ, ये काम सिर्फ़ हुनर से ही किया जा सकता है, जो तुझमें कूट कूट कर भरा हुआ है। कोई भी कोर्स करने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। और सबसे बड़ी बात, अगर तू दो सालों के लिए चली गई तो यहाँ के काम का क्या होगा? मेरे फ़ैशन हाउस का क्या होगा? सुल्लू को ये सब सुनकर बहुत खुशी हुई। उसे बहुत अच्छा लग रहा था ये जानकर कि स्नेहा मैम उसके बारे में कितना सोचती है, उसे कितना मानती है, उस पर कितना भरोसा करती है। और सबसे बढ़कर उन्होंने सुल्लू की जो तारीफ़ की है, उससे तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। उसने सोचा, शायद स्नेहा मैम सही बोल रही है, वो यूँ ही अपने पैसे बर्बाद करने का सोच रही है। पर सुल्लू के मुंबई जाने की वजह तो ये भी थी कि वो शादी की बातों से दूर रहना चाहती थी। अगर यहाँ रही तो घर वाले फिर उसके लिए रिश्ता देखने लगेंगे। सुल्लू ने सोचा, चलो इस बारे में बाद में सोचूँगी। उसने स्नेहा मैम को मुस्कुराते हुए कहा, thank you ma'am, अगर आप गाइड नहीं करती तो शायद मैं मुंबई चली ही जाती। और सच में फ़ीस, मुंबई में रहना, खाना, इतना सब कुछ, सारे खर्चे मिलाकर पता नहीं कितना पैसा बर्बाद हो जाता। You are my real mentor ma'am, thanks once again. Sneha ma'am ये सुनकर मुस्कुरा दी और उन्होंने सुल्लू को गले लगाते हुए कहा, ऑफ़ कोर्स, तू तो मेरे फ़ैशन हाउस का अनमोल हीरा है, तेरा कोई भी नुकसान होते मैं कैसे देख सकती हूँ। उन दोनों को पता ही नहीं चला कि राज भी केबिन में आ गया था। राज ने सुल्लू और स्नेहा मैम की लगभग सारी बातें सुन ली थी। उसके चेहरे पर इस समय अजीब से भाव थे। ये सुल्लू के लिए चिढ़ या नफरत नहीं थी जो हमेशा उसके चेहरे पर होती थी जब भी स्नेहा मैम सुल्लू की तारीफ़ करती थी, बल्कि ये कुछ शॉकिंग और हिकारत भरे भाव थे जिनसे वो इस समय स्नेहा मैम को घूर रहा था। उसे देखकर स्नेहा मैम ने कहा, अरे राज, तुम कब आए? कुछ काम था क्या? सुल्लू ने उसे चिढ़ते हुए देखा। उसके चेहरे के अजीब से एक्सप्रेशंस देखकर वो सोच रही थी कि हर बार की तरह इस बार भी राज को उससे जलन हो रही होगी। राज बोला, वो मैम, मिस्टर अग्रवाल का कॉल आया था, उनकी बेटी की शादी है और वो चाहते हैं कि मैरिज में जितने भी फ़ंक्शंस होते हैं उन सब के लिए उनकी पूरी फैमिली की ड्रेसेस डिज़ाइन करनी है, तो आप उनसे बात कर लीजिएगा। ओह हाँ, ओके ओके ओके, मैं अभी बात कर लेती हूँ, स्नेहा मैम ने कहा। फिर उन्होंने सुल्लू से कहा, चल सुल्लू, नया काम आ गया है, तैयारी शुरू कर दे। जी मैम।
कहती हुई सुल्लू स्नेहा के केबिन से चली गई। राज अभी भी वहीं खड़ा स्नेहा को देख रहा था। स्नेहा ने उसे यूँ खड़ा देखकर पूछा, क्या हुआ राज? कुछ काम था क्या? राज ने सोचा, मैं जो पूछना चाहता हूँ वो मुझे पूछना चाहिए या नहीं? एक्चुअली राज पूछना चाहता था कि स्नेहा ने सुल्लू को मुंबई जाकर एडवांस कोर्स करने से मना क्यों कर दिया। ये तो सुल्लू के करियर के लिए बहुत अच्छा था और जो लॉजिक उन्होंने सुल्लू को दिया था ये कोर्स ना करने के लिए, वो बिल्कुल भी कन्विंसिंग नहीं था। फिर राज ने डिसाइड किया कि वो ये नहीं पूछेगा, कहीं स्नेहा मैम गुस्सा ना हो जाए, वो वैसे भी उनकी हिट लिस्ट में रहता है। उसे ये सोच में डूबा देख स्नेहा ने पूछा, कहाँ खो गए? बोलो ना जो बोलना चाहते हो। राज ने हिचकिचाते हुए कह दिया, अब वो मैम, मैं पूछना चाहता था कि अग्रवाल जी वाले असाइनमेंट में मैं भी कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ क्या? हाँ, मुझे लगता है कि तुम कर सकते हो, क्योंकि वैसे भी असाइनमेंट बहुत बड़ा है, इसके लिए मुझे पूरी टीम की जरूरत है। पहले मैं अग्रवाल जी से मीटिंग करके सारी बात कर लूं, फिर हम डिसाइड करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है। स्नेहा ने अपने मोबाइल पर कुछ देखते हुए कहा। फिर स्नेहा ने एक नंबर डायल किया और राज को वहां से जाने का इशारा किया। राज केबिन से बाहर आया। अचानक से याद आया कि अग्रवाल जी कुछ थीम और आइडिया साथ लाने के लिए उन्होंने कहा था। वो फिर से केबिन में गया। स्नेहा केबिन की खिड़की के पास खड़ी बाहर देखते हुए किसी से बात कर रही थी। वो फोन पर बोली, अरे मैं तो टेंशन में ही आ गई थी, अगर सुल्लू चली जाती तो बहुत मुश्किल हो जाती। इतने कम पैसों में इतनी टैलेंटेड, मेहनती और ऑनेस्ट डिजाइनर मिलना लगभग नामुमकिन है। और तुम्हें पता है, मुझे तो वो इतना मानती है ना कि मेरे एक बार मना करने पर ही उसने तुरंत मुंबई जाने का अपना प्लान कैंसिल कर दिया। इतना कहकर वो जोर से हंस दी। फिर आगे बोली, she is really a big emotional fool. <laughs> वैसे ये हमारे लिए ही अच्छा है, उसे मैं इतनी आसानी से जाने नहीं दे सकती। उसकी वजह से तो मेरे फैशन हाउस का इतना नाम हुआ है। तुम्हें पता है, लास्ट फैशन शो हिट होने के बाद मुझे कितना काम मिला है। इस फैशन शो के बाद से मेरे नाम और शोहरत दोनों में ही इजाफा हुआ है। उसमें गजब का टैलेंट है, पर वो ये बात नहीं जानती। उसे लगता है कि वो सिर्फ यहाँ पर ट्रेनी है जिसे मैं सिखा रही हूँ, और ये हमारे लिए ही अच्छा है, इसलिए मैंने कभी उसकी ये गलतफहमी दूर नहीं की। इतना कहते हुए स्नेहा मैम फिर से हंस दी। वो आगे बोली, अगर वो मुंबई गई तो उसका टैलेंट और भी निखर जाएगा, वो वहां फैशन की बारीकियां सीख जाएगी, पर इसके बाद वो यहाँ काम करना पसंद नहीं करेगी, और अगर किया भी तो शायद हम उसे अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, इसलिए अच्छा यही है कि वो यहीं रहे।
राज अवाक सा खड़ा स्नेहा मैम की बातें सुन रहा था। आज उसे दोगलेपन की हद नजर आ रही थी। तो स्नेहा मैम सिर्फ सुल्लू का फायदा उठा रही हैं। हमेशा सुल्लू के लिए बुरा सोचने वाले राज को आज उसके लिए बुरा लग रहा था। वो सोच रहा था कि कोई अपने फायदे के लिए किस हद तक जा सकता है। सुल्लू कितना भरोसा करती है स्नेहा पर और वो अपने फायदे के लिए सुल्लू का इस्तेमाल कर रही है। यही नहीं, वो सुल्लू को आगे बढ़ने से भी रोक रही है। जब सुल्लू को ये सब पता चलेगा तो उसे कितना सदमा लगेगा। स्नेहा भी अभी भी बातों में बिजी थी। उन्होंने राज को अभी तक नहीं देखा था। राज भी नहीं चाहता था कि स्नेहा मैम को ये सारी बातें पता चले कि उसने उनकी सारी बातें सुन ली हैं। वो तुरंत केबिन से बाहर आ गया। वो सुल्लू को बताना चाहता था कि स्नेहा मैम उसके बारे में क्या सोचती है, पर उसे पता था कि सुल्लू कभी भी उसकी बात पर यकीन नहीं करेगी। पर राज उसे इस धोखे के बारे में सचेत करना चाहता था। वो चाहता था कि सुल्लू को ये सब पता चले ताकि वो अपना नुकसान होने से रोक पाए, पर उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो ऐसा क्या करे कि सुल्लू को स्नेहा की सच्चाई पता चले।